हेलो एवरीवन, आज है 18 जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Hathway Cable के बारे में। देखिए, कल इस कंपनी के नतीजे आए थे और नतीजे देखा जाए तो उतने भी ख़राब नहीं थे, लेकिन उतने अच्छे भी नहीं थे, तो जिसके चलते आज आज अगर हम देखें तो भैया गिरावट है, तकरीबन साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट हाथवे के शेयर ने दिखाई है। पंद्रह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। मुकेश अंबानी की कंपनी है ये, बातचीत करेंगे उसके बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो हाथवे का जो शेयर है ये पंद्रह रुपये का है। गिरावट आज डेफिनेटली देखने को मिली है और एक्चुअली में जैसे ही बाज़ार खुला था गिरावट आ गई थी, तो बाज़ार खुलते ही गिरावट थी, पाँच परसेंट की गिरावट ही रही, कोशिश भी नहीं करी इसने ऊपर की तरफ जाने की। आज आज पिछले और पिछले एक महीने में अगर आप देखो तो एक परसेंट की गिरावट है। इस बीच पहले थोड़ी बहुत तेज़ी आई, फिर करेक्शन आया, फिर दोबारा तेज़ी बनी, फिर वापस थोड़ा सा करेक्शन आया, फिर वापस एक बड़ी अटेम्प्ट किया, वापस गिरावट आई। तो देखो यहाँ पर यही चल रहा है कि एक बड़ा करेक्शन आता है, वापस थोड़ा बहुत अटेम्प्ट करता है एक दो दिन का, वापस गिरावट दिखाता है। अगर आप एक साल की बात करोगे तो पिछले एक साल के अंदर यहाँ पर नौ परसेंट की गिरावट है, जो हाई था वो उन्नीस रुपये का था। काफ़ी बड़ा करेक्शन हमने देखा, वहाँ से बारह रुपये पर शेयर किया। उसके बाद पिछले तीन महीने में देखो तो तेज़ी है और एक्चुअली पिछले तीन महीने में बाज़ार ने काफ़ी अच्छा रिकवर किया भी है। लेकिन अगर आप पाँच साल का ग्राफ देखोगे तो ग्यारह परसेंट की गिरावट है। लेकिन कोविड के टाइम पर ऐसा था कि शेयर गया था तेरह रुपये पर, बारह तेरह रुपये पर, वहाँ से बड़ा बाउंस बैक किया, पचास पे चला गया, चार गुना पैसा बन गया यहाँ पर, चार गुना पैसा बन गया। उसके बाद अगर आप देख रहे हो ना, उसके बाद तो लगातार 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 यहाँ पर करेक्शन है। पिछले तीन सालों से कह सकते हो कि लगातार करेक्शन। देखो बीच बीच में ना ऐसे अटेम्प्ट इसने कई सारे किए हैं। बीच बीच में आप देखो इक्कीस रुपए से बाउंस बैक किया था, अट्ठाईस पे गया, वापस गिर कर आया, तेईस पे गया, वापस अटेम्प्ट मारा, वापस सत्ताईस पे गया, वापस गिरा था ये अट्ठारह पे गया, वापस अटेम्प्ट मारा, वापस ये गया था बाईस पे, वापस गिरा। तो ये बीच बीच में अटेम्प्ट करता रहा है, मतलब अटेम्प्ट किए इसने। बारह रुपये पर गया था, वापस कोशिश करी और देखते हैं कि इस बार भैया ये जो कोशिश है कितनी रंग लाती है इनकी। और जहाँ तक बात करी जाए तो इस कंपनी का जो मालिकाना हक है वो मुकेश अंबानी के पास है और कहीं ना कहीं Hathway Cable की बात करें या फिर डेन नेटवर्क की बात करें तो इन दोनों कंपनियों का बड़ा इस्तेमाल किया गया है रिलायंस जियो को बड़ा बनाने में, उसके नेटवर्क को और बड़ा और बेहतर बनाने के लिए। लेकिन इस कंपनी का उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ है, क्योंकि अगर आप नंबर देखोगे तो आपको पता चलेगा। यहाँ पर मार्केट कैप देखोगे तो दो हज़ार आठ सौ करोड़ के आसपास की इसकी मार्केट है और यहाँ पर कंपनी का पी रेशो देखो तो बयालीस का है, इंडस्ट्री पी से कम है, लेकिन भैया उतना भी कम नहीं है, ये 42 का हाई कह सकते हो इसको। जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी की तो भूल जाओ कि नंबर्स वाइज अगर आप देखोगे तो उतना बड़ा इंप्रूवमेंट नहीं है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर उतना बड़ा ग्रोथ नहीं है। 450 करोड़, 475 करोड़, 475 करोड़, 460 करोड़, अब 499 करोड़, तो बहुत धीमी गति से बढ़ रहा है ये। और जहाँ तक आप नंबर की बात करेंगे, हम प्रॉफिट वगैरह की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो इस बार का मुनाफा हुआ है 22 करोड़ का, जो कि अगर आप पिछले क्वार्टर के 14-15 करोड़ के लॉस से कंपेयर करोगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन पिछले साल से कंपेयर करोगे तब तो भैया एक टाइम था जो 20 करोड़, 30 करोड़, 28 करोड़, करोड़ का भी प्रॉफिट कर चुका है ये, तो कोई उतना बड़ा बाउंस बैक नहीं। लेकिन फिर भी मैं उम्मीद करूंगा कि चलो इस क्वार्टर के जो नंबर्स है उतने ख़राब नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ, अभी इनको आने वाले कुछ क्वार्टर में ऐसे या इससे ज़्यादा के नंबर रिपोर्ट करने पड़ेंगे, अगर नहीं कर पाते हैं तो दिक्कत होगी इन्हें, क्योंकि कंपनी के भैया रेवेन्यू वाइज अगर आप देखो तो उतना बड़ा जंप नहीं आ पा रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे पिछले 3 साल का रेवेन्यू अगर आप देख लोगे, यहाँ पर 2020 की बात करें तो 1799 करोड़, 21 में 1731 करोड़, 22 में 1795 करोड़। तो आप देखो पिछले 3 साल का रेवेन्यू, और यही वजह है कि भैया ग्रोथ नहीं है, मार्केट ग्रोथ ढूंढता है, नहीं मिलता तो भैया शेयर को पटकता है ये। 103 करोड़ का प्रॉफिट था, फिर एक फिर 250 करोड़ हो गया, लेकिन बाद में क्या हो गया, वापस 103 करोड़ पर आ गए, 130 करोड़ पर आ गए, और अभी तो उससे भी नीचे है ये, अभी तो उससे भी नीचे। देखो भैया इनको भैया कम से कम 30-40 करोड़ का क्वार्टरली प्रॉफिट करना पड़ेगा। 2022 फाइनेंशियल ईयर में इनका जो प्रॉफिट था वो 130 करोड़ का था, अभी 23 में कम है, उससे कम रहा है। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी की तो भैया प्रमोटर यहाँ पर 75% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। रिलायंस यहाँ पर है भैया, याद रखिए रिलायंस इंडस्ट्रीज, एक भी शेयर गिरवी नहीं है और 18.07% है पब्लिक के पास। यहाँ पर एफ आई बड़ी क्वांटिटी में है 6.52%, लेकिन म्यूचुअल फंड लगातार बिकवाली कर रहे हैं। आप देखो यहाँ पर पिछले कुछ क्वार्टर में म्यूचुअल फंड का गेम देखो आप, यहाँ पर ऑलमोस्ट भैया एग्जिट के कगार पर बैठे हैं ये लोग। 2.31% की होल्डिंग है इनके पास, इनके पास, और ये लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न है, लेटेस्ट जून का पैटर्न है ये। 2.31% थी जून 2022 क्वार्टर में, बाद में सीधी सितंबर में 1% पर आ गए, तो बहुत बड़ी बिकवाली करी थी इन्होंने सितंबर में। दिसंबर में 0.90 पर आ गए, मार्च में 0.78 पर आ गए, जून में वापस आधी कर दी 0.39 पर आ गए। तो लगातार यहाँ पर बिकवाली चल रही है, लगातार म्यूचुअल फंड्स की तरफ से यहाँ पर बिकवाली चल रही है, उतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस उनको नहीं आ रहा है। इंश्योरेंस कंपनी के पास 0.02% की होल्डिंग ज़रूर देखने को मिल रही है। देखिए ओवरऑल मैं कहूँगा कि लगातार बिकवाली का माहौल है और जो रिजल्ट्स आए वो उतने ज़्यादा ख़राब नहीं, लेकिन उतने अच्छे भी नहीं है कि हम यहाँ से कोई बहुत बड़ी तेज़ी को एक्सपेक्टेशन में यहाँ पर करूँ। मुझे लगता है कि गिरेगा थोड़ा बहुत अभी, और सपोर्ट भी मिलेगा इसको 12-13 रुपए के आसपास एक सपोर्ट भी मिलेगा, वापस अटेम्प्ट मारेगा, 13-14 पर जाने की कोशिश करेगा, वापस नीचे आएगा, तो ये होगा यहाँ पर। और इसीलिए मैं उतना ज़्यादा बुलिश नहीं हूँ, मुझे लगता है कि यहाँ से और भी अच्छी कंपनीज है जहाँ पर पैसा बन सकता है। हाथवे मुझे लगता है कि बहुत ही रिस्की कंपनी है ये, और बनेगा तो बनेगा वाला माहौल है। और जहाँ तक बात करें इस कंपनी की, चाहे इंटरनेट बिजनेस की बात करें या फिर इनके केबल नेटवर्क की बात करें, तो आने वाले दौर में ना कहीं ना कहीं एक बड़ा फ़ायदा यहाँ पर जियो का है। इनका मैं उतना बड़ा फ़ायदा अभी अज्यूम नहीं कर रहा हूँ, देखेंगे क्या होता है इनका आने वाले दौर में। लेकिन इतना ही कहूँगा आपसे कि पर्सनली मुझे उतना ज़्यादा यहाँ पर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है और इसीलिए मैं अवॉइड करूँगा इस कंपनी को। बाकी मर्ज़ी आपकी है। इसके अलावा जो मुकेश अंबानी की कुछ और कंपनीज़ भी है, टीवी 18 और नेटवर्क 18, इन दोनों कंपनियों का मालिकाना हक जो है वो मुकेश अंबानी जी के पास ही है। और आज इस कंपनी के क्वार्टर वन के नतीजे भी आने वाले हैं और जैसे ही रिजल्ट्स आएंगे मैं आपको वीडियो बनाकर अपडेट करूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जैसे मेरा वीडियो आए आपको पता चल जाए। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स है यहाँ पर, जहाँ पर आप एक क्लिक में फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग पेनी स्टॉक को ढूंढ सकते हैं, अच्छा डिविडेंड पे करने वाली कंपनी आप ढूंढ सकते हैं। इतना ही नहीं, जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा portfolio quarter on quarter update के साथ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और काफ़ी सारे शेयर्स इनके पोर्टफोलियो में आपको ऐसे भी मिलेंगे जिनका नाम तक आपने सुना नहीं होगा। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code भी दिया हुआ है, तो जाइए फ़ायदा उठाइए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Hathway Cable के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.